हिंदु हुरते समराट बाला साफ ठाकरे महराष्ट समरूद्धी महामार्ग या समरूद्धी महामार्ग जैसे के हम सबी जानते है इस एक्सप्रसे के 701 किलोमेटर में से लगपक 521 किलोमेटर यानी फेज उन को उपन किया गया था नापूर से शिर्डी तर फिर फेज टू को परशिली उपन किया गया शिर्डी से व पैकेज 14 का 13 km, पैकेज 15 का 28 km और पैकेज 16 का 37 km और एस पर नियू सुनने में आ रहा है इस एक्सपरिजर को वारवीर से और 25 km ओपेन करने का प्लैन है इसी फरवरी में जिसमें से आता है पैकेज 13 का 24 km और पैकेज 14 का 1 km तो आज की वीडियो में देखने वाले है इन दोनों पैकेज यानी पैकेज 13 और 14 का प्रोग्रेस और साथ में देखेंगे exact opening कहां तक और कैसे होने वाला है लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर हमारे वीडियो से आपको कुछ value मिलता है तो प्लीज वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आपके इस छोटे स्टेप से हमें काफी हिल्प हो दिये तो यह है पैकेज 13 का वारविर इंटरचेंज जहां तक अभी ये एक्सप्रेस होए पब्लिक लिए ओपन है यहां से मुंबई की तरफ बड़े तो दिख रहा है कि PQC रोट का निर्मान कम्प्लिट हो चुका है इनफैट इस पब्लिक ओपर पास का भी निर्मान हो चुका है जो आखिवार अंडर कंस्ट्रक्शन था इसके बाद आपको दूर दूर तक PQC का निर्मान कम्प्लिट होते हुए दिखेगा और और रोड मार्किंग और क्रैस बिरियर्स का भी काम कम्प्लिट होते हुए दिख जाएगा लेकिन साइट के बाउंडरी वाल का काम अभी भी बाकी है बाकी रोड साइनेजिस और इन्फरमेंटरी साइन बोर्ड की काम भी आपको कम्प्लिट होते हुए दिखेगा मतलब ये साफ है कि जल्दे इस सेक्शन को उपिन करने का प्लैन है यहाँ पे राइट साइट पे अभी भी लेन मार्किंग का काम बाकी है आके यहाँ पर भी आपको लेन मार्किंग का काम बाकी होते हुए दिखेगा साथी साथ इस पब्लिक ओपर पास का भी काम अभी जारी है जो लिप साइट में दामनी और राइट साइट में बेलकाओ को कनेक्ट करने का काम करेगा फिर यहाँ पर इस section में आपको काफी सारे pending काम दिखेगा क्योंकि back to back काफी सारे structures का काम यहाँ पर चल रहा है जिसमें से पहला यह vacant overpass जो NH-160A के लिए बनाया गया है progress की बात करें तो आक्टी बार यहाँ पर एक span में dick slap का काम बाकी था और दोनी side पे RAM का काम चालू था अभी overpass पूरा ही बन चुका है और साथ में right side का RAM भी बन कर तयार है सिर्फ lip side के RAM पे अभी काम चालू है जो लग रहा है 15-20 दिन के अंदर complete हो सकता है क्योंकि अगर expressway को चालू करना है तो इस overpass का functional होना ज़रूरी है इसके बात आता है और दो public overpasses जिसके आक्री बार की progress देखे तो first overpass का कुछ भी काम शुरू नहीं हुआ था और दोस्रे में PR का निर्मान चालू था और इस पूरे हिस्से को काटना बाकी था अभी first overpass की PR कैप तक बन चुका है और दोस्रे में गडर erection चालू है और नीचे पूरा ही PQC road का निर्मान हो चुका है लेकिन अभी भी finishing का काम काफी बाकी है फिर आगे बढ़ते जाए तो आपको वापस से road का सभी काम complete होते हुए दिखेगा जहां पे दार्न नदी के उपर ये bridge भी बनकर तयार है और आपको शायद ही ऐसा कोई express वे देखने को मिलेगा जहां आपके left side में पहाड और right side में खुबशूरत नदी देखने को मिले हाँ एक है मुंबई कोई highway जहां कुछ ऐसा ही नजारे देखने को मिलता है लेकिन एक तो वो highway है expressway नहीं दूसरी अभी तक उस highway की widening का काम complete नहीं हुआ है तो अगर आपको मुंबई कोई highway की latest update देख रही है तो इस वीडियो को ज़रूर देखे अब बापस आते हैं समरुदिम हमार्क पे तो ब्रिज क्रॉस करने के बाद आता है ये twin tunnel जो की बनकर तयार है अभी बस finishing का ही काम चालू है और ये tunnel करीब धाई सो मिटर लंबी है और tunnel क्रॉस करने के बाद आपको पूरे highway का काम complete होते हुए दिखेगा जहां landmarking बगेरा भी complete हो चुका है और आप imagine करिए proper monsoon में ये जगए कितने खूबशूरत दिखता होगा वेल imagine क्या करना दिखाई देते है वापस आज की समय पर लोटे तो इसके बाद package 13 के end तक पूरा ही road बनकर तैयार है और यहीं पर end होता है package 13 का यहां से शुरू होता है package 14 जो कि already बनकर तैयार है last एक सालों से overall package 13 के 24 किलोमेटर की section में बेलगाओ के पास करीब 1.7 किलोमेटर में ही ज़्यादा काम बाकी है हाँ possible है main road का काम complete हो जाए फेरवरी end तक लेकिन जो public over passes का काम बाकी है उसे complete करना थोड़ा मुश्किल है बाकी वीडियो के starting में हमने बताया था कि plan करा जा रहा है 25 किलोमेटर को open करने के लिए जो है package 13 का ये 24 किलोमेटर और package 14 का ये 1 किलोमेटर का patch जो आकर end होगा इगतपूरी interchange में यहां से exit लेकर आप जाएंगे NH-160A में जो आगे आजाकर मिलता है NH-160 यानि Mumbai नासिक highway पे और वहां से आप जा सकेंगे Mumbai की तरफ अब package 14 का total length है 13.1 किलोमेटर और हमने बताया कि ये package last 1 साल से ready होकर पड़ा है तो सिर्फ 1 किलोमेटर के हुई क्यों open करा जा रहा है तो इस 1 किलोमेटर के बाद शुरू होता है इस expressway का सबसे लंबी tunnel जो करीब 8.2 किलोमेटर लंबी है और tunnel के दूसरे छोड़ पे package 15 में अभी भी काफी ज़्यादा काम बागी है तो इस tunnel को open करना possible नहीं तो आप सोच रहे होंगे कि package 15 में कितना काम बागी है तो figure not, next video में हम package 15 का भी progress देखने वाले है बागी वीडियो पसंद आए तो एक like जरू कर दीजेगा हम मिलते है package 15 के वीडियो के साथ तब तक के लिए देखने के लिए धन्यवाद